जय हिन दोस्तों मैं देविंदर सिम्राठोड और आप देख रहे हो अमरा यूट्यूब चैनल फिजिकल कोच देविंदर राठोड और आज मैं आप सभी को एक नया टोपेक सिन पैन सिन पैन के बारे में बताने जा रहा हूँ तो दोस्तों अगर आपने ये वीडियो सिन पैन पूरा देख लिया तो लाइफ में आपके दुबारा कभी भी सिन पैन नहीं होगा तो सबसे पहले हम लेते हैं सिन पेन होता क्या है दोस्तों सिन पेन सिन पेन सबसे पहले आप ये पिक देखिए और इसके अंदर जो सिन पेन है जैसे हमारी जो पाम होता है पाम के जैसे हम रनिंग करते हैं तो रनिंग में ये जैसे हमारे फेबुला ये आप देख रहे हो ये ये मेरी ये है फिबूला और टीबिया ये दोनों जो हमारी हड़ी है इस हड़ी के साथ में दर्द होता है और उस दर्द को ये होता किस वज़े से है कि जैसे हमारी जो बॉन है फिबूला और टीबिया ये दोनों बॉन के साथ में हमारी जो पीछे की मसल्स है ये जो मसल्स है यह हड़ी के साथ जुड़ी भी होती है चिपकी रहती है तो जब हम जादा इस पर जूरौन को जगए छोड़ देती है जिसकी वज़े से हमें यह सहनी है पीड़ा होती है या पैन होता करेंगे अपको बताऊंगा कि इसके लक्षण क्या होते हैं कैसे पता चलेगा कि हमारे सिन्पेनीं है तो दोस्तों जब हम रनिंग करते हैं तो रनिंग करने के बाद में कई बार हमारे यह आप देख सकते हो यह जैसे कि इस्तरप और इस्तरप दर्द होता है जब बच्चे के दोर्टेट्स में दर्द होता है और दर्द महसूस होता है तो उस टाइम पता कैसे करेंगे कि अगर मैं जैसे इसको पूछूँगा ये इस तरह से या ये दोनों ये जो इस तरह से इस्तरप दर्द हो रहा है औ और अगर मैं इस तरह से दबाता हूं और वो चीकता है या हला करता है इसका मतलब पर सोश जैसे मैं दबाऊंगा ऊूर्ट ज्यादा पीडरा होगी इसका मतलब यह सिंघ होता है जैसे कि हम ज्यादा तेज दोडź रहे हैं अचानक डोड रहे हैं इस वजे से और दूसरा-ब ह नहीं दोड़ रहे होते हैं नहीं दोड़ रहे होते हैं तब भी दर्द होता है नॉर्मली एक दोड़ने के बाद में रेस्ट कर रहे होते हैं तब भी दर्द होता है तो इसे मंदाजा लगा सकते हैं कि हमारे ये सिन पेन है अब सिन पेन होता किस किस कारण से है उसके रीजन् नहीं किए और आप स्टार्टिंग में रंश करने लग रहे हैं और दोड़ना शुरू कर रहे हैं तो आपके सिंपन होगा यानि हील एरिया में रनिंग कर रहे हो या हाइट वाले जगें रनिंग कर रहे हो उसकी वज़े से भी आपके सिन पेन होगा नमबर पांच हम लेते हैं कि आपका श्यूज अगर आपने फ्लेट सोल वाले जूते ले रखे हैं या सस्ते क्वालिटी के लो क्वालिटी के जूते पेन करके रनिंग कर रहे हो तो उससे भी आपके सिन पेन होगा इसके लाहा नमबर 6 हम लेते हैं अगर आपके फ्लेट फिट है फ्लेट फिट मतलब आपके जो ये पाउं है इसके अंदर ये कर्व ये कर्व ना होकर के बिल्कुल फ्लेट पाउं होंगे तो उसकी वज़े से भी शिन पेन होता है अब नेक्स्ट कारण में बताऊंगा आपको और नेक्स्ट कारण है गलत तरीके से दोड़ना अगर आप सही तरीके से नहीं दोड़ रहे हो आपके जो प्रोपर स्टेप इस तरह से पढ़ने चीए उस तरीके से नहीं पढ़ रहे हैं तो भी आपके सिन पेन होगा इसके अला कमजोर टांगे होगी कमजोर टांगों की मसल्स होगी कोर मसल्स होगी और पुल्ले की जो मसल्स होगी वह वीक होगी कमजोर होगी तो उसकी वज़े से भी सिन पेन होता है तो अभी हम चलते हैं अब मैं आपको बताऊंगा कि अभी तक मैंने आपको बताया कि सिन पेन क्या होत तो इस वीडियो को पूरा देखना क्योंकि पीडियो के लास्ट में मैं आपको कुछ एक्ससाइज भी बताऊंगा जिसकी वज़े से यह ठीक हो सकती है तो सबसे पहले अभी मैं बताऊंगा इसका उप्चार उप्चार के लिए आपने दसवी क्लास की बॉर्ड की बुक वग लग जाती है तो फस्टेड किया जाता है इसके थूप तो आर मिंस रेस्ट रेस्ट है इंजर्ड एरिया फ्रोम फोर फोर्टीएट और यानि की अड़तारीस घंटे तक उस जहां चोट लगी है या जहां सिंपेन हो है उसको रब करो उसे बरफ से इसके बाद है आई आई यानि वरफ का सिकाव करो हर 20 मिनिट में 4 से 8 बार करना है 20 मिनिट का उसके बाद आता है C, C for compress, compress मतलब help reduce swelling यानि जो सूजन आ गई है उस सूजन को कम करता है compress के द्वारा इसके बाद E, E for elevate यानि the injured limbs 6 to 10 inches above the heart यानि अपना जो हर्दे है उससे 8 से 10 cm उपर उसको रखना है इस तरीके से हम राइस से इसका बचाव कर सकते हैं athlete या आप फोज पुलिस की तैयारी कर रहे हो या athlete हो तो आपको sin pain तो होगा आपने एक कावच सुने होगी no pain no gain तो pain तो होगा लेकिन अगर आपको खुद को check करना है कि क्या sin pain है? अगर sin pain है तो इससे बचना है इसका उपचार करना है अब उपचार किस तरीके से करना है वो मैंने बताया है राइस से और आगे भी बताऊंगा आपको कि आगे किस तरीके से करना है उससे पहले जैसे आपको फिर वापस relaxation मिल जाए तकरीबन आप 2-3 दिन का rest कीजिए सबसे पहले rest कीजिए rest rest के साथ में यह rice कीजिए और अगर उसमें भी ठीक ना हो तो आपको और ज्यादा रेस्ट और ज्यादा से ज्यादा इसमें एक हपते के अंदर यह ठीक हो जाएगा अच्छा अगर आपके sin pain है तो लापरवाई मत कीजिए ज्यादा लापरवाई करोगे त इसका दूस परिणाम भुगतना पड़ सकता है हो सकता है आपको आगे चल करके fracture की नौबत आ जाए तो इसलिए अगर आपके sin pain है तो उसे avoid मत कीजिए उसका उपचार कीजिए अब रोजाना अगर थोड़ी बहुत sin pain है तो उसके लिए exercises बताऊँगा मैं अभी आपको तो दूसरा अब आपको सावधानिया क्या क्या बरतनी चीए कि जब आप अगर आपको sin pain हो ही ना ऐसा क्या करें हम जिसकी वज़े से हमें sin pain ही ना हो तो मैं बारी-बारी से point wise अभी आपको sin pain की सावधानिया बताँगा मैं नमबर एक हमें जब भी running करनी है उससे पहले हमारे क को proper stretching exercise करनी है warm up करना है और running करने के बाद after running हमारे को cooling down exercise करनी है और stretching exercise करनी है अगर हम हमारे रोजाना के daily schedule में यह सब सामिल करेंगे तो हमारे sin pain नहीं होगा नमबर दो अगर हम shoes जो एक अच्छी quality के shoes होने चीए हमारे पास और shoes का हमारे को अगर shoes का जो soul होता है वो soul मोटा होना चीए उसका और hard soul नहीं होना चीए flexible rubber का soul होना चीए इसके अलावा अंदर के तरब भी sponge होना चीए उस जूते में इस टाइप का अच्छी quality का shoes होना ची चीए और नहीं हमारे पाउं से छोटाना चीए fix you जोना चीए अभी हम चलते हैं तीसरे point के तरब तीसरा point हमारा कि अगर हम starting कर रहे हैं पहली बार running कर रहे हैं तो हमें एक साथ ज्यादा hard running नहीं करनी है ज्यादा hard exercise नहीं करनी है हमारे को धीरे धीरे step by step चलना चीए तो इ इसके बाद next point आता है obesity या motapa अगर आप में ज्यादा motapa है और obesity या motapa है तो आपको सबसे पहले अपना motapa कम करना चीए और धीरे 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 आपको running करनी चीए तो उससे आपको sinpen नहीं होगा next point पर हम आते हैं next next point है कि जब हम हमारी running की या exercise शुरू कर रहे हैं या running schedule हमारा start कर रहे हैं और अचानक बहुत से बच्चे अचानक अपनी जो running है उसको अचानक तेजी से बढ़ा देते हैं और ज्यादा start ज्यादा करने लाज़ते हैं जैसे सपोज वह चार-चार सो के sprint मार रहे होते हैं दो-दो मार रहे हैं और अचानक वह 8-8-10-10 मारने लग जाते हैं या फिर 2 km, 5 km, 3 km जा रहे थे अचानक वह 10-10, 12-12, 15-15 km दोडने लग जाते हैं तो उसकी वज़े से भी होने लग जाता है कि अचानक आपको अपनी जो running schedule है उसको अचा उससे बचोगे तो आपके sprint जो यह sprint होंगे वो दीरे-दीरे step by step बढ़ा होगे तो आपके sin plan नहीं होगा next point है कि अगर आप heel area में running करते हो या height जो चड़ाई की height है उसके उपर अगर आप running करते हो तो उससे बचिए या फिर अगर उस पे करना ज़रूरी है तो वो दीरे-दीरे step by step अपने आपको पहले मजबूत बनाईए उसके बाद करिए इसके बाद next है कि अगर आप hard surface पर running कर रहे हो road running कर रहे हो या hard surface पर कर रहे हो या उबड़ खाबड जगहें पर कर रहे हो तो उससे बचिए उससे हो सके तो बचिए और कच्छे ground पर तेयरी कीजिए अगर आपके पेर flat है जैसे कि ये आप मेरा pound देख सकते हो ये ये जैसे करव बनावा है ये करव अगर ऐसा करव नहीं है और आपके flat pound है इस तरह से flat pound है तो सबसे पहले कोशिच कीजिए इसकी exercise कीजिए और इसकी उपचार कीजिए flat pound की problem को solve कजिए क्योंकि flat pound से दोड़ो इसके समय जो बिलकुल सई पोजिशन से किस तरीके से इसका वीडियो में बना दूँगा आप देख लिए ना link बेज दूँगा description में link मिल जाएगा इसके लावा i button में मिल जाएगा तो वहां से देख लीजिए गा किस तरीके से दोड़ना चाहिए दोड़ने का तरीका या core areas तो इनको strong बनाने के लिए सबसे पहले इनकी exercise के जरिए strong बनाईए इनका workout कीजिए और उससे भी जब इनमें जयाना जाएगी ये मजबूत हो जाएगी तो sinpain नहीं होगा ये सब तरीके आप अपना करके sinpain से बच सकते हो इसके अलावा अभी मैं आपको बताऊंगा इसके उपचार उपचार के लिए अगर आपके sinpain हो रहा है तो sinpain के लिए सबसे पहले आपको ice यानी बरफ बरफ का सिकाव करना है अब बरफ का सिकाव जैसे ice बरफ लिया औ और इस तरह कैसे यहां पर यह जो यह दर्द हो रहा है इस जगें यहां पर दोनों साइड भी जहां भी दर्द है वहां पर आप बरफ का सिकाव कर सकते हो इस तरीके से इस तरीके से आप रफ करके साथ जैसे बरफ का सिकाव हो गया इस पर बरफ का सिकाव करना है दिन में स आता है जो कि मुवं नी मुवेक्स मुवेक्स जेल है एक या फिर आंब जैल ले लेलो या मिव जैल मेडिकल पर मिल जाएगा वह लेकर के और उसकी यह दोनों साइडेश जहां भी है इधर लगानी है उसको यह और यह इस तरह से लगाकर करें मालीष कर ली यह यह यहां पर दोनों पाउं पे और इस तरह से ये क्रेब बेंडेज को इस तरीके से बांधना है ये आप देख रहे हो इस तरीके से क्रेब बेंडेज को पूरा बांध देना है और रेस्ट करना है रेस्ट में आप आपको जब रेस्ट करते हो तो उसके बाद पाउं को अगर बहुत ज्यादा धर्द हो रहा है तो इलिवेट यानि पाउं को इस तरह से थोड़ा हाइट में देखर करके इस तरह से लेटना है जैसे लेट जाते हो आप बेड़ पर लेटते हो तो इस तरह से उज्चा रखना है पाउं को और उसकी बाद compress यानि compress मतलब इसको थोड़ी थोड़ी ये मसाज थोड़ा दबाना है प्रेस करना है इस तरीके से यह इस हप्ता अगर ज्यादा ऑगर ज़्यादा गतर definitive हजाएगा अगर फिर भी नहीं हो रहा है तो आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए ये थी इसकी उपचार अब मैं आपको बताऊंगा कि exercise के दौरा कैसे ठीक किया जा सकता है और regular आप जब भी करोगे उसके बाद जैसे running करके आ रहे हो और रोजना आप ये थोड़ी बहुत exercise करते हो तो आपके कभी शिंपेन होगा नहीं तो अभी हम चलते हैं exercise की और जो exercise करकर के आप इसका इलाज कर सकते हो तो अभी हम चलते है exercise की और सबसे पहले exercise मैं आपको बताता हूं ये इस तरीके से और यह इस तरीके से किया और यह दोनों पाउं यह इस तरह से पाउं को यह किया और यह 15 सेकंड रुखना है फिर यह वपस फिर 15 सेकंड रुखना है यह पहली एक्सरसाइज यह थी अभी दूसरी एक्सरसाइज है इस तरीके से इस तरीके से पंजे कर लिए और ये बैट गये इन पंजों पर बैटना है ये इस तरीके से और तकरिबन 30 सेकंड बैटना है फिर ये उर जाना फिर यहां पर ये इस तरीके से इस तरीके से बेट जाना है ये अभी ये इस तरीके से और ये ये पाउं को इस तरी से हातों को इस तरी से कया और ये यहां से उठाना है ये इदर से दिखाना उठाता हुआ ये इस तरीके से प्रोफर किया और ये एक दो त तीन चयार पाँच छह साथ आठ नो दस तरीके से करना है यह तीन गया है टीन इसके तीन एक्सरसाइज हो गई अभी बताता हूं मैं चोथी एक्सरसाइज एक्सर्साइज यह इस तरीके से दोनों पावों को यहां रखा और यह लेट गए और यहाई से इनी पावों के उपर जोड़ देना इन पे और यह उठ जाना है यह और पूरा जोड़ देना इन पे यह और तक्रेबान 30 सेकंड तक रखना है उसके बाद रेलक्स अभी को नेक्स्ट एक्सर्साइब यह को यहां पर डाओ और यह कि यह और यह पूरा खाय्चो इसको इंटर और 10 सेकंड तक रोखे रखो फिर वाप्त चैंज है यह इसको यहां रखो और तुर अटरड के रखो यह ऐसे और फिर 10 सेकंड बर छोड़ दूँ नेक्स्ट एक्सरसाइज है आप ये दोनों पाउं को आगे करो और ये इस तरह से है सीख दे पहले अंदर की तरब खेंचो और 30 सेकंड तक रोप के रखो उसके बाद रिलाक्स करो फिर बाहर की तरब खेंचो ये जोर लगा के 30 सेकंड त और फिर छोड़ा ये हो गया इसके बाद ये आप इनको रोटेड कर सकते हो और ये रोटेड कर सकते हो ये ये हो गया करें में घरने मेद फरिर कर और आभी नेक्स्ट एकसरसाइज अपिस तरह से साइड में देटेंगे और एक पाओं को इस तरह से ये उठाय Shopify ऑने लिए ये आप इस फोटो में देख तिरूला ते किका कठाएगा अभी सैडी चे जश्राइज करेंड अभी हिक साइड़ से इस्तरी कर सकते हैं। यह देख रहे हुए! अभी हम चलते हैं इस अएक्सट एक्षर्साइज के तरफ आँ एव देख रहे हो जैसे अब यह मैं आपको देख रहे हूं मेरे पाउं को देख रहे हूं काफ यह काफ एक्सराइज है किसी चीज भी खड़े हो सकते हूं या ऐसे जबिन कर सकते हूं और इनको आपको पक्रीबन 25-25 के सेट करने हैं आपको इन यह चार सेट किसी चलते रहे हैं पक्रीबन 25 तर काउंटिंग करनी है इसके बार रोलेक्स फिर गुबारा 25 इसके बार नेक्स्ट एक्सरसाइज है यह आप एक एक सिंगल लेग बैलेंस इस पाउं को बैलाम दोखने से जो एक रिखना है इसकी ब्लीकुल और पमजय को पीछे की तरफ नीचे की तरफ नीचे के रखना जस्टे यहां पर सामने खिँचेगी और खिचावाएगा अभी नेक्स्ट एक सरसाइज हम लेते हैं आप देखता रहे हूं आई यह देख रहे हैं घट करना है जैसे कि टार आसन की तरह से करना है और तकरीबन काूटिंग करना है पचास तक रुका है उसके बाद अभी हम चलेगे जिसे टार आसन की पोजिशन में आगे इसी तरी से और अभी तो हम सिरुप खड़ी थे लेकिन अब हमें एडवांस कर यह तकरीब नंचास कदम आगे चलना है विल्कुल टॉप पर बशान तरफ पर फिर वापस पीछी तरफ नेग्स्ट साइज है नेक्स्ट एक्सरसाइज में भी से लिए है बट अग्ती बार आपको 80 पे चलना है वो ही 50 कदम आगे चलना है लेकिर ये पंजेगी पुल आगी की तरफ फैंच के रखना है जिसे आगी खिचाव आएगा जो फेगुला पे खिचाव आएगा और तकरिबन 50 कदम आगे चलना ह और फिर इनी से वापस 50 कदम इच्छे आना है ये एक्सरसाइज थी नेक्स्ट अगली एक्सरसाइज के लिए हम चलना है ये आप देखिए एक पाउं को ये पोटो में आप देख सकते हो एक पाउं को इस तरह से आगे लेकर के और खिचाव करना है अपनी तरफ खैंचना ह और इस पर टेंशन आएगी ये ये आप देखिए लेट जैंज और ये हो गया है अभी नेक्स्ट एक्सरसाइज की तरफ चल रहे हैं इससे पहले ये आप देख सकते हो अभी मैं बताऊंगा नेक्स्ट एक्सरसाइज ये है क्रेब बेल्डेज जैसे मैंने लेर किया आप कोई रबड की आती है ऐसी मार्केट में मिलती है ऐसी स्लाइज वो ला सकते हो या कोई रस्सी ले सकते हो और ये आप देख रहे हैं इस पोटो में एक पांग को इस तरह स है और तकरीबन 25-30 तक कांटिंग कर नहीं है किसे एक दो इस तरह सब्सक्राइज तक हो गया और इससे ही इस तरह को हिचाब आएगा अभी जैंज इसी तरह के से जैंज दूस्टर पां लिया हमें और यह आप देख रहे है और प्रेस किया और चूल लगा की खेंचना इसक प्रेस देना है चाब रखना है और वही सेम 25 तर पांटिंग करना है कि छोड़ दिना है इस तरह के से एक से जोगी अभी नेक्स्ट एक्सरसाइज जाए अभी मैं उल्टा लेट जाओंगा यह लेट गया उल्टा और यह एक पांच से एक पांच से इसको पकड़ करके यह यह अफोर रस्षी बदीरा से भी कर सकते हूँ इस से इस निया पकड़ा तोर दोनों हाटों से प्रेस करना खेंचना है इसको खेंच के रखना है रोक के रखना है जोड लगा खेंचना ए और रोक कर रखना है वही तक्रेबन 20 तक कांटिं करना है और 20 से 25 हो यह छोड़ द एक्सरसाइज है जिसके अंदर आप ये देख रहा हो आप ये फोटो जिसके अंदर दूसरे किसी आदमी को देतो हो या तिसी चीज से बांध दो तुस्तरा और यहां से अपने इस पाऊं को ले करके और वहां उससाइड बेठावा वी जोड लगा के इसको खिंचे इस तरीके से देखो आप रशी से भी मान सकते हो जुटे तरह करते हो और स्कूप प्रेस बाहर बाला ठेचे और पाउं बाहर की तरफ पूरा प्रेस हो और यह एक एक्सराइज आप इस तरीके से भी कर सकते हो तो दोस्तों यह आपने देखा इस तरीके से आप सारी कभी हो नहीं सकता और इसके अंदर आप कुछ खाना पिना का भी होता है जैसे डाइट के अंदर आप वितामिन D की कमी इती है तो हो सोर्ष इसके लागा प्रोटीन सोर्ष इस बीलो और इस तरीके से आप ये सारी चीजें करने के बाद में आप सिन पेंसे छुटकर अपा सकते हुए ऐसे अनेक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पे बने रहें और सब्सक्राइब कीजिए, सेर कीजिए गुडबाई, टेक केर